बारत में 10 सबसे लोगप्रिया नेता कौन से हैं ये जरूरी नहीं है कि लोगप्रिया होने के लिए आपको कुछ महान काम ही करना पड़े कई बार नेता अपने बयानों को लेकर विवादों को लेकर और कभी कभी तो अपनी तस्वीरों को लेकर भी सुर्कियों में बने रहते हैं राजनीती में ये एक उसूल मना जाता है कि आपके पास करने के लिए कोई काम हो या ना हो दुनिया के सबसे शक्तिशाली देशों में की जाती है और विश्व के सभी बड़े और शक्तिशाली देश भारत को अपना मित्र बताते हैं। नागरिक को सफाई के प्रती मोदी जी ने जागरू किया है। सचिव भी रहे हैं 2019 लोग सबच चुनाव में गुजरात की राजधानी गांधी नगर से उन्होंने चुनाव लड़ा था और जीत दर्च की थी। अमित्र शा फिलाल भारत में ग्रह मंद्री भी हैं। जमू कश्मीर से धारत 370 की समापती में भी अमित्र शा का रोल एहम रहा है। इसके अलावा अपने बयानों और स्पीच को लेकर भी अकसर वो मीडिया में चाहे रहते हैं। राहूल गांधी ने कैंब्रिज यूनिवर्सिटी और हावर्ड यूनिवर्सिटी से अपनी पढ़ाई पूरी की हैं। साल 2017 में 2019 तक मों कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष भी रहे हैं। राहूल गांधी 52 साल के हो गए हैं लेकिन लड़कियों के बीच उनकी लोक्रियता आज भी कम नहीं हुई है। अर्विंद केजरिवाल ने जब से राजनीती में कदम रखा है तब से यूवां की राजनीती में दिलचस्पी काफी बढ़ गई है। उन्होंने काम आदमी के रूप में अपनी चवी बनाई है। देश में राइट टू इंफरमेशन को लाने में अर्विंद केजरिवाल का युगदान काफी एहम रहा है। आज उनकी गिंती देश में सबसे अच्छे मुक्चे मंतरियों में गिनी जाती है। उन्होंने एजुकेशन और हेल्थ सेंटर में काबले तरीफ काम किया है। साथ ही साथ दिल्ली में 200 यूनिट फ्री बिजली और फ्री पानी जैसी स्कीम के जरीए उन्हें जनतां से धेड़ सारा प्यार और आशिरवात मिला है। अर्विंद केजरिवाल को साल 2006 में रह्मन मैगनेस पुरुसकार से सम्मानित किया जा चुका है। 2012 में उन्होंने आम आदमी पार्टी का गठन किया और तब से लेकर आज तक वो पार्टी के कनवीनर बने हुए हैं। अलग पहचान बना ली है। उत्तर पुर्देश के मुख्यमंतरी योगिया अदितिनात की लोगप्रियता लगातार बढ़ रही है। और ना सिर्फ यूपी में बलकी पूरे देश में उन्हें सबसे बड़े हिंदू लीडर के रूप में देखा जा रहा है। अपना जीवन व्यतीत करते हैं। वो रोजाना सुबर जल्दी उड़ जाते हैं और पूजा पाट करते हैं। लेकिन लोग आज भी उनकी साधगी को पसंद करते हैं। ममता हमेशा से ही समीन से जुड़ी नेता रही हैं। और उनकी इस बात के लिए भारत के पूरफ प्रधान मंत्री अडल विहारी वाजपई जी भी उनकी तारीफ कर चुके हैं। नमबर साथ उदफ ठाकरे। पत्नी और कॉंग्रेस पार्टी की पूर्फ अध्यक्ष सोनिया गांधी भी पॉपिलारिटी के मामले में किसी से कम नहीं हैं। वो सबसे लंबे समय तक कॉंग्रेस पार्टी की अध्यक्ष रही हैं। पत्नी में मलिकार जुन खडगे को सोनिया गांधी के स्थान पर पार्टी का ध्यक्ष नियुक्त किया गया है। इनके लिए बिहार के मुख्य मंतरी बने थे इसके अलावा वो केंद्र सरकार में रेल मंतरी और क्रिशी मंतरी भी रह चुके हैं। और अधिक इसाफा होता है साल 2009 में अब तक वो केरल की राजधानी तिरुवंत पुरम से लोग सबसांसद हैं साथ ही। पारलिया मैंटरी स्टेंडिंग कमिटीज के विदेशी मामलों के अध्यक्ष भी हैं। आज के लिए इतना ही आप से फिर मिलेंगे एक नई वीडियो और धेर सारी रोचक जानकारी के साथ धन्यवाद।